दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं दो ऐसे Indicator के बारे में जो कि आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। एक Indicator आपको यूज करेगा ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन करने में, सिंपल सी बात आ जाती है। दूसरा Indicator यूज करेगा कि आपको एंट्री कहां पे करनी है। अब बात आएगी एंट्री और एग्जिट की, तो आपको ये Indicator बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है बिकॉज मैं इसको बहुत टाइम से यूज भी करता हूं एंड इसके थ्रू आप लोग एनालाइज कर सकते हो कि किस तरीके से मार्केट के अंदर हमने सही जगह पे एंटर किया है या फिर नहीं किया है, ये चीजें आइडेंटिफाई की जाती है। ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड को आइडेंटिफाई करने का रीजन क्या हो जाता है। देखो आपको पता होगा कि अगर हम मार्केट के साथ में काम करते हैं तो मार्केट के साथ में ऐसा रहता है, नॉर्मल लाइफ में ऐसा होता है कि सबसे ज्यादा अलग तरीके से हम लोगों को काम करना होता है, बट रियल लाइफ की हटकर अगर हम मार्केट के ट्रेंड की बात करें कि मार्केट में कैसे काम करें, तो मार्केट में अगर ट्रेंड एक साइड पर है ना, तो आपको ये बात ध्यान रखना है कि अगर आप ट्रेंड के साथ रहोगे तो आपके जीतने की प्रोबेबिलिटी बहुत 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 हाई हो जाती है। और अगर आप सोच रहे हो कि मैं ट्रेंड के अगेंस्ट जाके पैसा कमा सकता हूं, देन भाई आप तीस मार्क का अकाउंट होंगे, कभी भी ऐसा नहीं होता, इस बात को ध्यान रखना। तो ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन करना बहुत ही ज्यादा कीमती है उन सभी लोगों के लिए जो स्टार्टिंग कर रहे हैं, उन सभी लोगों के लिए जो बहुत टाइम से काम कर रहे हैं। अगर आप ट्रेंड को आइडेंटिफाई करना सीख जाते हो तो मैक्सिमम चीजें आपके कंट्रोल में आ जाती है। ठीक रही एंट्री एग्जिट की बातें, तो यहां पर आपको कवर किया जाता है। अब बात आती है करना कैसे है, पता कैसे करना है। स्पेशली हम लोग काम कर रहे हैं Forex market में। Forex market में काम करने का लॉजिक ये रहता है, जैसे कि आपको पता है कि मार्केट 24 घंटे पांचों दिन चलती है और हम इंडियन मार्केट में काम करते हैं तो इंडियन मार्केट सुबह 9 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक चलती है। सो हम लोगों को कुछ ऐसे Indicator या कह सकते हो ऐसी चीजों को फॉलो करना चाहिए जो कि हमें प्रॉपर वे में बता पाए कि क्या हो सकता है। 24/5 की बात करें तो इतने लंबे टाइम तक, इतने लॉन्ग टर्म तक आप अगर ट्रेड करोगे देन डेफिनेटली आप कभी भी रिजल्ट ला ही नहीं पाओगे। तो अगर हम इंडियन मार्केट में, जिसको हम करेंसी मार्केट बोल रहे हैं, वहां पे हम ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन करना चाहते हैं, सो उसके लिए सबसे ईजी वे जो मैं यूज करता हूं वो है 200 डेज Moving Average. अब आप कहेंगे भाई ये तो बहुत बेसिक Indicator है, मैं बता देना चाहता हूं मार्केट में जब आप काम करोगे ना तो आपको पता लगेगा कि बहुत सारे ऐसे लोग जो मार्केट में पैसा बनाते हैं, बहुत सारे ऐसे लोग जो मार्केट में बहुत टाइम से काम कर रहे हैं, वो लोग ना बहुत ही बेसिक चीज़ों को फॉलो करते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो सोचते हैं पता नहीं क्या अतरंगी सी चीज़ें कोई यूज करता होगा, बट आप देखोगे ना कोई प्रोफेशनल ट्रेडर को तो उसके चार्ट के ऊपर आपको कुछ ही 2 से 4 चुनिंदा चीजें मिलेंगी जिसके अंदर वो इंसान अच्छा बन चुका होता है। लाइक उसको उन पर काम करना आता है, उसको दुनिया से कोई लेना देना नहीं होता। वही चीज आपके साथ है कि आपको अगर एक चीज पे काम करना आ गया ना, आपको पता लग गया काम करना कैसे है, देन डेफिनेटली आपके लिए दुनिया भर की चीजें हो उससे कोई फर्क आपको पड़ने वाला है ही नहीं। ये बात आपको ध्यान रखना है। अब बात आती है 200 डेज को यूज कैसे करा जाता है, क्योंकि 200 डेज Moving Average का मतलब क्या हुआ कि पीछे के 200 दिनों का एवरेज प्राइस क्या है, उस प्राइस के ऊपर हम लोग कैलकुलेट कर रहे हैं। ठीक, अब 200 डेज को अगर मान लीजिए मुझे प्लॉट करना है तो नॉर्मली कैसे किया जाएगा। सबसे पहली सबसे कीमती चीज जिसको बोलते हैं टाइम, जिसको हम बोलते हैं टाइम फ्रेम बेसिकली।
टाइम फ्रेम की बात करें तो टाइम फ्रेम जो चूज किया जाता है, अगर हम देखें ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन करने के लिए मैं खुद जो यूज करता हूं वो करता हूं वन आवर टाइम फ्रेम, प्लस यहां पर मैं 200 डेज Moving Averages को इंप्लीमेंट करता हूं। एंड बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो कि कहते हैं हम लोग moving average, simple moving average करें, एक्सपोनेंशियल Moving Averages करें, ये वाला वो वाला, पता नहीं कौन कौन सी चीजें। एक्चुअल में आपको ये बात ध्यान रखनी है कि जो नया इंसान, एक नया इंसान जब शेयर मार्केट में आता है, मान लो मैंने आपने मेरी वीडियो देखी और मैं आपको बोलूँ ऐसे Indicator को यूज करो जहां पे कोई यूज ही ना कर रहा हो, देन उस कंडीशन में आप ही ऐसे पोपट होंगे जो एंटर करोगे। बाकी सब लोग अगर यहाँ एंटर कर चुके हैं तो आप यहाँ एंटर करोगे, जब सब यहाँ निकल चुके होंगे आप क्या करोगे, तब बैठे रहोगे और उस कंडीशन में आपको लॉसेस देखने के लिए मिलेंगे। मेनली यही चीज होती है। तो आपको ध्यान क्या रखना है, जो सबसे ज्यादा लोग यूज करें उन चीजों को यूज करना है। जैसे कि मान लीजिए अभी मैं बात करता हूं नॉर्मल Moving Averages की, तो एक नया इंसान आता है, जब उसको बताया जाता है कि Moving Averages पे काम करना है तो उसको कोई Moving Averages नहीं पता होता कि simple moving average, exponential moving average, ये वो जो प्री सेट सेटिंग्स होती हैं उसी के ऊपर वो इंसान काम करता है। तो आप खुद सोचो अगर सौ लोग काम कर रहे हैं, सौ लोगों में नब्बे लोग जो हैं वो एंटर कर रहे हैं नॉर्मल Moving Averages के ऊपर, और नौ नब्बे बेसिकली एक जगह पे कर रहे हैं, दस लोग जो हैं वो एंटर कर रहे हैं एक्सपोनेंशियल Moving Averages या फिर बहुत सारे ऐसे ऐसे Moving Averages की सेटिंग्स होती हैं, कॉम्बिनेशंस होते हैं जिनको चेंज करके बनाया जाता है। बट अगर आप इन दस लोगों के पीछे चलोगे देन डेफिनेटली आप गलत जगह पे एंटर करोगे। बट अगर दस की जगह इन नब्बे लोगों को देखोगे इन्होंने इस जगह पर इस पॉइंट पर एंटर किया होगा तो आप भी उस जगह पे बढ़िया एंटर कर पाओगे। तो इसको यूज कैसे करना है आइए प्रॉपरली समझ लेते हैं। सबसे पहले आपको क्या क्या देखना है, आपको प्लॉट करना है 200 डेज Moving Averages. मान लीजिए 200 डेज ये प्लॉट हुआ हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर कैंडल्स जो बन रही हैं, कैंडल यहाँ पे वन आवर के टाइम फ्रेम पर, टाइम फ्रेम क्या लिया गया, वन आवर। जैसे ही कैंडल यहाँ पे बनेगी और कैंडल बनना चालू होती है, इस कंडीशन में आपको क्या आइडेंटिफाई करना है कि जैसे ही कैंडल हमारी 200 डेज के ऊपर बनेगी हम उसको अप साइड की मूवमेंट काउंट करेंगे, मींस उसको अप ट्रेंड कंटिन्यू मानेंगे। एंड सेम इसके अपोजिट की बात करें, जैसे ही 200 डेज के नीचे कैंडल बनेगी, लाइक नीचे की तरफ Moving Averages बनेगा, उस कंडीशन में आप इसको डाउन साइड का ट्रेंड यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन के तौर पे मानेंगे। नॉर्मली हम लोग करते क्या है, वन आवर के टाइम फ्रेम में अगर चूज करें तो देखा जाएगा कि जैसे ही हमने मान लीजिए हंड्रेड लॉट यहाँ पे बाय साइड पर एंटर किया, हंड्रेड लॉट बाय साइड पर एंटर किया और देखा कि हमारा टारगेट जो है वो अचीव हो जाए तो अच्छी बात, नहीं हुआ, जैसे ही हमें दिखता है कि 200 डेज के नीचे कैंडल बन रही है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, मान लीजिए मैंने जनवरी मंथ का यहाँ पे बाय किया हुआ है, ये बाय साइड पर मैंने जनवरी मंथ बाय किया हुआ है, तो मैं क्या करूंगा यहाँ पे सेल साइड पे जब एक्टिवेट करूंगा तो सेल साइड पे मैं क्या करूंगा, जनवरी फरवरी मंथ को सेल एक्टिवेट करूंगा हंड्रेड लॉट, और तब तक लाइक रखूंगा जब तक 200 डेज के नीचे कैंडल चल रही है। अब ये तो बात हो गई हमारी, कह सकते हो कि ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन करना, एंड उसी के अनुसार हम गेम खेल सकते हैं। लाइक अगर नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है तो हमें क्या करना चाहिए, पीई के अंदर काम करना चाहिए। ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है तो हमें क्या करना चाहिए, सीई के अंदर काम करना चाहिए। क्यों काम करना चाहिए, क्योंकि हम तो केवल ऑप्शन सेलिंग करते हैं ना, तो पीई को सेल किया जाएगा, सीई को सेल किया जाएगा। तो ये हुआ एक बेसिक कॉम्बिनेशन जो आपको माइंड में पहले से क्लियर होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग ना कंफ्यूज हो जाते हैं कि नीचे से ऊपर जाता है तो हम कॉल को भी तो बाय कर सकते हैं ना। बट रूल ये है कि हमें ऑप्शन बाइंग नहीं करना है। रूल ये है कि हमें केवल नेक्स्ट पोजीशन में सेल पोजीशन एक्टिवेट नहीं करनी है। रूल सारे के सारे अगर आप क्लियर रखते हो देन डेफिनेटली आपको यहाँ पे नुकसान होने की प्रोबेबिलिटी बहुत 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 कम हो जाती है। इस बात को ध्यान रखना। तो ये हुआ ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन करना, कहां पर क्या चीज करनी है, पी को कब करना है सेल, सी को कब करना है सेल। अब बहुत सारे लोग ऐसे होंगे आप सेल और बाय कह रहे हो, तो यहां पर ध्यान रखना दोनों चीजें कर सकते हैं, या तो हम बाय करके भी चल सकते हैं या उसको सेल करके, जिसको शॉर्ट सेलिंग कहते हैं, वो भी कर सकते हैं। तो ये चीज आपके ऊपर डिपेंड करती है। चलिए जी, बहुत अच्छा, ये हुआ हमारा 200 डेज का बेसिक कॉन्सेप्ट। अब बात आ जाती है, मान लो मैंने देखा कि यहाँ पर कैंडल बनी थी और यहाँ पर कैंडल वन आवर के टाइम फ्रेम पे बनी हुई है। वन आवर के टाइम फ्रेम पे अब यहाँ से ट्रेंड जो है वो अप साइड पे मूवमेंट करना चालू कर गया। अब मान लीजिए मुझे करना है अब काम, मुझे काम करना है कहाँ पे, इंट्राडे के ऊपर, मुझे अपने लेवल्स पे या फिर मुझे एंट्री करनी है लॉजिक के ऊपर कि कहां मैं सही हूं, क्या मेरी एंट्री सही है। तो उस कंडीशन में कैसे आइडेंटिफाई करें? आइडेंटिफाई करने का सबसे आसान तरीका है, मान लीजिए मैं यहाँ पे Indicator की बात करता हूं जिसको बोलते हैं वीवैप। इसका मतलब क्या है, Volume weighted average price. Simple सी बात है, आपको इसकी फुल फॉर्म याद करने की जरूरत नहीं है। आप क्या करेंगे, इसको लगाएंगे और टाइम फ्रेम क्या रखा जाएगा, टाइम फ्रेम रखा जाएगा फाइव मिनट का टाइम फ्रेम। तो यहाँ पे फाइव मिनट आप चूज करेंगे। करने के बाद में होता क्या है, सुबह मार्केट नौ बजे खुलती है, ठीक। Rule number one, rule number one ये रहेगा कि अगर मुझे बाय पोजीशन क्रिएट करनी है तो मुझे ध्यान रखना है कि मेरा जो कैंडल है वो कहां होना चाहिए, वीवैप के नीचे होना चाहिए। इसी तरीके से condition number two, rule number two क्या है, अगर मैं सेल करना चाहता हूं या तो मैं सेल पोजीशन बनाना चाहूंगा। मान लीजिए मैंने नीचे बाय कर लिया, बाय करने के बाद में प्राइस ऊपर की तरफ आ रहा है, आने के बाद में मैं यहाँ पे क्या करना चाहूंगा, या तो मैं इसको एग्जिट करूंगा जो बाय मैंने किया था, या फिर ये मैंने जनवरी मंथ का बाय किया हुआ है तो सेल करूंगा कौन से वाले को, फरवरी मंथ को, जिसको हम कहते हैं काउंटर ट्रेड। तो ये भी आइडेंटिफाई किया जा सकता है इस पर्टिकुलर Indicator के तहत विद प्रॉपर टाइमिंग के साथ। लोग यहाँ पे गलती क्या करते हैं, इसको 15 मिनट, 1 मिनट, 3 मिनट, 2 मिनट, वही अतरंगी वाले लोग उनकी तरह यूज करते हैं। ध्यान रखो, नॉर्मल आदमी 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे इसको यूज करेगा ना, देन डेफिनेटली उसको ज्यादा बेटर रहेगा। एंड यहां पर रूल ये कहता है कि नीचे होना चाहिए कब, जब हमें बाय करना है कैंडल, ऊपर होना चाहिए कैंडल कब, जब हमें एग्जिट करना है। ठीक है, ये एग्जिट रूल हमारा ये होना चाहिए। अब काफी लोग गलती क्या करते थे, मैं खुद उसमें स्टार्टिंग में ना मैंने भी गलती की है। मान लीजिए वीवैप लाइन है, नॉर्मली क्या होता है, ये नॉर्मल सीधी होती है, ये ज्यादा गंदी मूवमेंट नहीं करती। और हाँ, ऐसा भी होता है कि कैंडल्स ना इससे दूर चली जाती है, ये बात ध्यान रखना, ऊपर की तरफ भी और नीचे की तरफ भी। तो जितना ज्यादा नीचे की तरफ आपको कैंडल मिलेगी उस कंडीशन में आप वहां पे मान लीजिए आपने यहां पर बाय पोजीशन क्रिएट की, बाय पोजीशन क्रिएट की तो ये जगह कह सकते हो वी वैप के नीचे है, पहला पॉइंट। दूसरी चीज है, ये आपको ये कंफर्मेशन दे रहा है कि भाई अप ट्रेंड तो मूव है ना, हम तो 200 डेज को देख के आए हैं कि वन आवर के टाइम फ्रेम पे 200 डेज के ऊपर कैंडल बनी तो अप ट्रेंड कंटिन्यू हो चुका है। तो आप जब भी वी वैप के नीचे आपको प्राइस मिल रहा है, आप बाय ट्रेड एंटर कर रहे हो और आप ऊपर जाने पर जब वी वैप के ऊपर प्राइस यहां पे कहीं पे चला जाता है, आप वहां पे एग्जिट कर देते हो, आपका काम कंप्लीट हुआ। अब नेक्स्ट डे अगेन सेम वही गेम प्ले होगा और बार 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 कहां पे प्ले होगा, बाय साइड पर प्ले होगा। और बाय साइड पर प्ले क्यों किया जा रहा है, क्योंकि 200 डेज Moving Averages के हिसाब से मेरा यहां पे अप ट्रेंड कंटिन्यू हो चुका है। आई विश यार ये छोटा सा कॉन्सेप्ट आपकी काफी मदद करने वाला है। पहले पहले ना मैं भी बहुत बड़ी गलती पता है क्या करता था, मैं अपनी गलती आपको जानबूझ के पता है क्यों एक्सप्लेन करता हूं, ताकि आप लोग वो गलतियां ना करें। कैसे समझो, पहले क्या होता था, वी वैप लाइन है ये, मैंने ना एल्गो सिस्टम यूज करता था जिसको एल्गो सिस्टम बोलते हैं। उसमें क्या होता है, उसमें हम कोडिंग कर सकते हैं कि भाई जैसे ही वी वैप के ऊपर कैंडल बनेगी ना तो मेरे यहाँ पे बाय साइड पर एंटर कर लेना, जैसे ही मेरी वी वैप के नीचे कैंडल बनेगी मेरे यहाँ पे सेल साइड पर एंटर कर लेना। भाई मैं तुम्हें सच बता रहा हूँ, ये चीज़ काम बिल्कुल भी नहीं करती है। आप कहोगे मैं तो करवा लेता हूँ, भाई तुम तीस मार खा हो, बट मैं बताना चाहूँगा अपने खुद के पर्सनल एक्सपीरियंस से क्यों इसके अंदर क्या होता है, एक तो टैक्सेस एंड चार्जेस बहुत लगेंगे, बार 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 आपकी एंट्री एग्जिट होगी। दूसरी कंडीशन ये रहेगी आपको प्रॉपर एंट्री कभी मिल ही नहीं पाएगी। क्यों नहीं मिल पाएगी, बड़े प्लेयर का गेम जो होता है वो डिफरेंट रहता है। मैंने वी वैप वाली वीडियो में बताया भी था लास्ट टाइम, अभी दोबारा नहीं बताना चाहूंगा क्योंकि जो लोग मुझे पहले से सब्सक्राइब करके रखे हुए हैं उनको वो चीज़ क्लियर हो गई होगी कि वी वैप को यूज़ करने का मेन कारण क्या है, कि ये इंसान क्यों वी वैप के ऊपर इतना फोकस कर रहा है। एंड काफ़ी लोग कहेंगे ये बात आपने पहले बताई थी, भाई बता देना चाहता हूँ चीज़ें वही होती हैं, मैं बार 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 नई कहानी नहीं बता सकता हूँ। एंड आपको मैं बार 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 ये बता रहा हूँ क्यों, ताकि आपके माइंड में ये चीज़ छप जाए कि मालिक ये बार बार यही इंसान यही काम कर रहा है और रिजल्ट भी आ रहे हैं, तो आपके रिजल्ट क्यों नहीं आएंगे। तो ये हुआ बेसिक फंडामेंटल कॉन्सेप्ट जिसको हम कह सकते हैं Moving Averages को कैसे यूज करना है, वी वैप को कैसे यूज करना है। आई विश ये क्वेश्चन पूरा क्लियर हो गया होगा। एमएसीडी वगैरह वगैरह जो होते हैं वो बाकी चीजें हैं। Moving Averages का काम क्या था, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन। वी वैप का क्या काम था, एंट्री और एग्जिट प्रॉपर हो रही है या नहीं हो रही है, आपको ये Indicator प्रॉपर वे में समझा बता देता है। ठीक है, सो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर। छोटी सी वीडियो के अंदर छोटी सी बातें क्लियर करके मैं चलता हूँ। आज की वीडियो, बाकी किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन है, नंबर है nine eight three seven four eight two eight nine zero, second number है eight zero seven seven five two one zero four three. इनमें से किसी भी नंबर पे आप मैसेज कर सकते हो। ठीक है, बाकी अगर आप करेंसी मार्केट के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें सीखना चाहते हो तो मेरी वेबसाइट है Explosive Trades, dot in. आप इस वेबसाइट पे जाके काफ़ी सारी चीज़ें अपडेट ले सकते हो करेंसी मार्केट के बारे में, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी अपना फ्यूचर करेंसी मार्केट में बनाने के लिए। एंड करेंसी मार्केट कभी भी बंद नहीं होने वाली है। प्लस ये डे बाय डे ग्रो करेगी। क्यों करेगी? क्योंकि आप लोग यहाँ पे काम करेंगे तो कॉमन सी बात है और भी ज़्यादा ग्रोथ देखने के लिए यहाँ पे मिलने वाली है। किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन हो मेरे भाई तो इस वाले नंबर पर व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हो। प्लस इस वीडियो का क्वेश्चन है फोर्टी टू प्लस नाइन्टी वन कितने होते हैं। I know थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड पूछा मैंने, दिमाग लगाना पड़ेगा। प्लीज़ यहाँ पे आंसर जरूर दीजिएगा ताकि मुझे पता लगे किन किन सीरियस लोगों ने सच में अपने आप को चेंज करने के लिए वीडियो को अंत तक देखा है। ठीक है, सो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर।